Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको kurti का जैसे बॉडी के ऊपर नाप लेके जैसे कितना लूजिंग रखना है ये भी मैं आपको बताती हूँ, और चेस्ट के हिसाब से आपको क्रॉस कितना लेना है, आर्मोल कितना लेना है ये भी मैं आपको बताती हूँ। जब हम kurti का नाप लेते हैं तो kurti के ऊपर kurti का नाप लेते हैं, जितना हमारा kurti का नाप होता है उसमें आपको दो इंच एक्स्ट्रा लेना पड़ता है सिलाई मार्जिन के लिए। अभी जैसे जितना हमारा नाप होता है kurti के ऊपर, जैसे चेस्ट का नाप हो या कमर का नाप हो, सीट घेर का नाप हो, घेरे का नाप हो, लंबाई हो, जैसे है वैसे ही आपको लेना पड़ता है। लेकिन जब हम बॉडी के ऊपर नाप लेते हैं तो उसमें कितना बढ़ाना है, या हम चेस्ट में कितना बढ़ाते हैं, कमर में कितना बढ़ाते हैं। और जो चार्ट मैं अपलोड करने वाली हूँ अभी, ये जो चार्ट है, जैसे चेस्ट के हिसाब से ये क्रॉस कितना निकालना है और आर्मोल कितना लेना है, ये भी समझ में आना चाहिए, इसलिए मैंने ये चार्ट बनाया है। अब देखिए, जब हम चेस्ट का नाप लेते हैं, जैसे बॉडी के kurti के ऊपर नाप लेते हैं तो हमें जैसे 40 चेस्ट का नाप होगा, यानी कि उसका वन फोर्थ निकलता है हमारा 10 इंच, 10 में हमें दो इंच एक्स्ट्रा लेना पड़ता है, यानी कि 12 इंच लेना पड़ता है। लेकिन जब हम बॉडी के ऊपर नाप लेते हैं तो उसमें कितना बढ़ाना है, तो जैसे चेस्ट का नाप हो हमारा 30 इंच, तो उसमें हमें 4 इंच बढ़ाना है। जैसे लूजिंग हमें कितना रखना है, 4 इंच एक्स्ट्रा लेना है। जैसे 34 इंच हो जाता है, 34 में आपको 34 का वन फोर्थ निकाल के उसका आपको 2 इंच एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है, सिलाई मार्जिन। जैसे 30 चेस्ट का नाप होगा हमारा, तो उसमें आपको लूजिंग 4 इंच, जैसे बॉडी के ऊपर नाप लेते हो आप तो 30 इंच आपका चेस्ट का नाप आता है, तो उसको लूजिंग आपको 4 इंच रखना है। 4 इंच रखता है तो 34 इंच बन जाता है। 34 इंच होता है तो 34 का वन फोर्थ आपको निकालना है, प्लस 2 इंच इसमें सिलाई मार्जिन के लिए रखना है। उसके बाद यहाँ पे भी आपको इसी तरह से करना है। जैसे कमर में लूजिंग कितना रखना है, तो कमर में हमें 2 इंच, जैसे चेस्ट में हम 4 इंच बढ़ाते हैं तो कमर में हमें 2 इंच बढ़ाना है। जैसे 26 इंच का कमर होगा तो आपको 2 इंच लूजिंग रखना है। 2 इंच लूजिंग रखेंगे तो 28 इंच बन जाता है। 28 इंच हो जाता है तो उसमें उसका 28 का वन फोर्थ निकालना है, प्लस 2 इंच आपको एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है। इस तरीके से जब जब हम बॉडी के ऊपर नाप लेते हैं तो चेस्ट में 4 इंच और कमर में आपको 2 इंच बढ़ाना है। उसके बाद जैसे कमर में चेस्ट का हो गया, कमर का हो गया, सीट घेर जितना है उतना ही आपको रखना है, और नीचे बॉटम में जैसे घेरा जितना है उतना ही आपको रखना है। उसके बाद ये चेस्ट के हिसाब से मैं आपको क्रॉस बताती हूँ और आर्मोल बताती हूँ। जैसे 30 चेस्ट का नाप है तो आपको साढ़े छः इंच पे क्रॉस लेना है। साढ़े छः इंच पे क्रॉस लेने के बाद ये साढ़े छः इंच पे ये हमारी फिटिंग की सिलाई आएगी, उसके आगे आपको 2 इंच एक्स्ट्रा लेना पड़ता है सिलाई मार्जिन के लिए। और ये जो आर्मोल है, जैसे स्लीव्स का आर्मोल होता है, तो ये हमारा साढ़े सात इंच आता है 30 चेस्ट के लिए। अभी साढ़े सात इंच आता है तो इसमें भी आपको 2 इंच एक्स्ट्रा लेना पड़ता है सिलाई मार्जिन के लिए।
बत्तीस चेस्ट का नाप होगा तो आपको पौने सात इंच पे क्रॉस रखना है। जैसे यहाँ हम आर्मोल लेते हैं, आर्मोल में हम क्रॉस नापते हैं तो क्रॉस नापते हैं तो यहाँ पे आपको क्या करना है, पौने सात इंच क्रॉस आता है, पौने सात इंच मार्किंग करके उसमें आपको क्या करना है, दो इंच एक्स्ट्रा लेना है और स्लीव्स का जो क्रॉस नापते हैं हम, स्लीव्स में भी आठ इंच लेना है बत्तीस चेस्ट के लिए, उसके आगे आपको दो इंच रखना है, उसका आपको ध्यान देना है। चौंतीस चेस्ट के लिए क्रॉस आता है आपका सात इंच, सात के आगे भी आपको सात इंच पे फिटिंग आएगी और दो इंच एक्स्ट्रा आएगा। स्लीव्स का आर्मोल आता है हमारा साढ़े आठ इंच, तो इसके आगे भी जैसे स्लीव्स साढ़े आठ पे फिटिंग आएगी और दो इंच एक्स्ट्रा रहेगा। छत्तीस चेस्ट के लिए क्रॉस आएगा आपका सवा सात इंच और स्लीव्स का आर्मोल आएगा आपका नौ इंच। अड़तीस अड़तीस चेस्ट के लिए क्रॉस आएगा आपका साढ़े सात इंच और आर्मोल आएगा आपका साढ़े नौ इंच। चालीस चेस्ट के लिए क्रॉस आएगा आपका पौने आठ इंच, आर्मोल आएगा आपका दस इंच। अब देखिए बॉडी के ऊपर नाप लेके कितना लेना है, कितना एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है, ये मैंने पहले आपको बताया है। चेस्ट में लूजिंग आपको चार इंच, चार इंच का, चार इंच एक्स्ट्रा लेना है और जितना आता है उसमें आपको वन फोर्थ करना है। वन फोर्थ करने के बाद उसमें आपको दो इंच प्लस करना है। कमर में आपको दो इंच बढ़ाना है और जितना हमारा क्रॉस आता है, क्रॉस पे हमारी फिटिंग आती है, उसके आगे आपको दो इंच लेना है। ये भी हमारी स्लीव्स है, स्लीव्स, स्लीव्स पर ये फिटिंग आती है, जैसे साढ़े सात इंच, आठ इंच, इसमें फिटिंग आती है, उसके आगे आपको दो इंच लेना है। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको kurti का जो नाप है कैसे लेना है ये मैंने आपको बताया है। मुझे आशा है कि आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि बहुत सिंपल तरीके से बॉडी के ऊपर नाप लेके कैसे करना है ये भी मैंने आपको बताया है और चेस्ट के हिसाब से क्रॉस कितना रखना है, आर्मोल कितना लेना है, ये भी मैंने आपको बताया है। तो अगर मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching this video.